हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब daal gosht की रेसिपी। तो ये मुंबई स्टाइल दाल गोश्त है और जो कि बनने में बहुत ही टेस्टी और खाने में इसका जो टेस्ट है ज़ुबान से ज़्यादा दिमाग पे लगता है। तो इसे हम बना रहे हैं बहुत ही लार्ज क्वांटिटी में। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने तीन दालें ले ली है, जो कि है मूंग दाल पहली वाली, और उसके बाद ये है तुअर दाल, मसूर दाल, और यहाँ पर मैंने लिया है सात से आठ हरी मिर्ची। तो मिर्ची की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये जो दालों की क्वांटिटी है इक्वल होनी चाहिए। अगर आप पाव किलो मूंग दाल ले रहे हैं तो पाव किलो तुअर दाल आपको लेना है। तो इन्हें धोकर मैंने कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया है और इसमें जो हमने मिर्ची लिया था वो ऐड कर दिया है। आधी चम्मच यहाँ पर मैं हल्दी ऐड कर रही हूँ और दो चम्मच नमक ऐड कर देंगे। दो से तीन चम्मच यहाँ पर मैंने तेल ऐड कर दिया है। इसे ढक्कन लगाकर गला लेना है। तो यहाँ पर हम मटन को भी गलने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पर मैंने पौने दो किलो मटन लिया है और इसके साथ मैंने फ़ैट भी लिया है। फ़ैट भी इसमें बहुत ही अच्छा जाता है और इसका जो टेस्ट है इसमें फिर बढ़ जाता है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं और एक कुकर मैंने ले लिया है और सारा कुछ इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो कुकर का जो साइज़ है वो थोड़ा छोटा है तो आप बड़ा लीजिएगा। तो इसको मैंने ऐड कर दिया है और साथ ही साथ मैंने एक बड़ा प्याज स्लाइस करके ऐड कर दिया है। एक बड़ा चम्मच यहाँ पर मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि मैंने बिल्कुल भी फ्रेश बनाया था। नमक यहाँ पर फिर से मैं दो चम्मच ऐड कर रही हूँ। साथ में आधी चम्मच मैंने हल्दी डाल दिया है। तीन बड़ी इलायची, तीन से चार यहाँ पर मैंने बड़े टुकड़े दालचीनी के ऐड कर दिए हैं। बीस से पच्चीस यहाँ पर मैंने लौंग लिया है और इसको ऐड कर देंगे। और उसके बाद हम ले लेंगे से बारह यहाँ पर मैं छोटी इलायची ऐड कर रही हूँ और उसके बाद ऐड कर लेंगे सात से आठ तेज़पत्ता।
दस
एक गिलास यहाँ पर पानी ऐड करेंगे, मटन में से पानी छूटेगा और एक गिलास यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मैंने जैसे तैसे हाथों से मिक्स कर लिया है इसको और इसको अब कुकर का लिड लगाकर गला लेंगे। मटन को बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, वरना जो दाल है और मटन है मिक्स हो जाएगा, मटन टूट जाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो मैंने एक सीटी हाई पे और उसके बाद दस से बारह मिनट के लिए ही गलाया है।
और
अब यहाँ पर एक मसाला तैयार कर लेते हैं। इसमें मैंने तीन टमाटर, दो प्याज और नौ से दस हरी मिर्ची ली है। पहले भी हमने हरी मिर्ची आठ से दस ऐड की है, तो उस हिसाब से आप मेजरमेंट कर लेना। तो इसको हम ऐड कर लेंगे मिक्सर जार में। तीन से चार चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे। धनिया को पहले भून कर पीस लेंगे और उसके बाद ऐड कर लेंगे। यहाँ पर मैं तीन चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। ये कलर के लिए है, तो तीखी वाली नहीं है। फिर से यहाँ पर हम दो चम्मच नमक ऐड करेंगे। दो चम्मच यहाँ पर भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड कर रहे हैं। इन पाउडर मसाले को आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं मसाला भूनते वक्त। एक मुट्ठी यहाँ पर पुदीने की पत्तियाँ ऐड कर रही हूँ मैं और एक ही मुट्ठी यहाँ पर धनिया की पत्तियाँ ऐड करेंगे। और उसके बाद एक बाउल हम ऐड करेंगे दही। दही बिल्कुल भी फ्रेश है, खट्टी वाली दही नहीं लेंगे हम। और उसके बाद ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। एक चम्मच हमने पहले भी ऐड किया है और एक चम्मच यहाँ पर ऐड कर लेंगे। ढक्कन लगाकर इन सभी चीज़ों को अच्छे से पीस लेंगे, साइड में रख लेंगे। यहाँ पर मैंने चार छोटे वाले प्याज लिए हैं और मीडियम साइज़ के हैं, इन्हें कट कर लेंगे, बघार में इस्तेमाल करेंगे। तो इसे भी साइड में रख लेंगे। दालें हमारी गल चुकी है, तो आप देख सकते हैं इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जितना पानी रिक्वायरमेंट है उसमें ऐड कर लेंगे पानी को और इसे भी हम साइड में रख लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बड़ा लौकी। तो आप देख सकते हैं ये लगभग वन केजी का होगा और वन केजी तक ही है। तो इनको हम बड़े-बड़े पीसेस में कट करके साइड में रख लेंगे। और अब मैंने बघार के लिए तीन से चार बड़े चम्मच तेल ले लिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है, तो अब हम डाल देंगे बड़ी इलायची। तो यहाँ पर मैंने फिर से तीन बड़ी इलायची ऐड की है, लौंग ऐड किया है, जितना हमने पहले ऐड किया था उतना ही ऐड करेंगे। और उसके बाद दालचीनी, छोटी इलायची ऐड कर लेंगे और साथ ही साथ एक से दो चम्मच ज़ीरा ऐड कर लेंगे। और उसके बाद ऐड कर लेंगे तेज पत्ता। तो जो हमने मटन गलाने में यूज़ किया था मसाले, वही हमने बघार में ऐड किया है। तो मसालों को पका लेंगे, फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। और उसके बाद प्याज जो हमने चार कट करके रखे थे उसे ऐड कर लेंगे। प्याज को अच्छा भून लेंगे ब्राउन कलर आने तक। तो देखिए प्याज अच्छे से हमारे भून चुके हैं और अब इसमें हमें ऐड कर लेना है मसाला। जो हमने मसाला पीस के रखा हुआ था उसी मसाले को ऐड कर लेंगे। मसाले की बहुत ही अच्छे से भुनाई करनी है। फ्लेम को मैंने मीडियम टू हाई पे रखा है। तो तीनों दालों की जो क्वांटिटी है उसमें से एक दाल मैंने डेढ़ सौ ग्राम लिया है और दूसरी डेढ़ सौ ग्राम। तो इस तरह से मैंने तीनों डेढ़ सौ डेढ़ सौ ग्राम ही दालें ली है। मसाले को अब भूनते भूनते मुझे दस से बारह मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं तेल वगैरह सेपरेट होने लगा है। तो अब हम इसमें मटन ऐड कर लेंगे।
जो हमने बॉईल करके रखा है मटन, वो ऐड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मटन बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं हुआ है और इसमें जो हमने खड़े मसाले ऐड किए, जितना पॉसिबल हो उसे निकाल लेंगे। मटन को इसमें ऐड कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। अच्छा, इसमें है ना ये जो यखनी इसमें साथ में गई है, तो अगर पॉसिबल हो तो यखनी साथ में ना डालें। जब हम इसको लौकी को भी साथ में अच्छे से फ्राई कर लेंगे, उसके बाद ही यखनी ऐड करिए। इसमें मेरे से गिर गया है, मतलब ऐड हो गया है। और लौकी को भी यहीं पर मैंने ऐड कर लिया है और इसे ढक के छः से सात मिनट के लिए लौकी को गला लिया है। लौकी को गलने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो आप देख सकते हैं और ये लौकी गल चुकी है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले और ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं दो चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ, जो कि होममेड गरम मसाला है। और उसके बाद यहाँ पर मैं दो चम्मच नमक और ऐड कर रही हूँ और आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मिला लेंगे और इसी को पाँच से छः मिनट ऐसे ही मैंने खोलकर पका लिया था। और अब इसमें ऐड कर लेंगे दाल। अच्छा, दालों को है ना हमें पहले ऐड नहीं करना है या तीनों चीज़ें साथ में मिक्स नहीं करना है, वरना जो दालें हैं ना नीचे बैठने लगेगी और तला फिर जलने लगेगा, तो फिर लौकी है ना जल्दी गलेगा नहीं। तो इसलिए जो दालें हैं ना एकदम आखिर में ऐड करिएगा। तो दालों को भी मैंने ऐड कर लिया है और इसको है ना बॉईल आने देंगे और जैसे ही बॉईल आ जाएगा ना उसे हम ढककर पाँच से छः मिनट के लिए पका लेंगे। तो दालों को मैंने पाँच से छः मिनट के लिए पका लिया है और आप देख सकते हैं तो दालें वगैरह बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुकी है। और अब हम इसको लगाएंगे तड़का। तड़के के लिए मैंने तेल गर्म कर लिया है और इसमें ऐड कर दिया है पुदीना और लाल मिर्च पाउडर। मिक्स कर लेंगे और इसी में ऐड कर लेंगे। बस इसे मिक्स कर लेना है और इसको है ना और स्मोकी फ्लेवर और मज़ेदार फ्लेवर के लिए अब हम इसको लगा लेंगे स्मोक का धुआं। तो कोयले को मैंने जला लिया है, इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच घी ताकि जो धुआं है ज़्यादा बने और उसको एक ढक्कन से ढक देंगे। एक भारी बर्तन मैंने रख दिया था। तो देखिए 10 से 15 मिनट के बाद ये अच्छे से इसमें स्मोक आ गया है, फ्लेवर स्मोक का बन गया है। तो दाल हमारी बिल्कुल भी टेस्टी और मज़ेदार वाली रेडी है। आप इसे सर्व कर सकते हैं ज़ीरा राइस के साथ। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी लगती है। शादियों में अक्सर करके ये हमें ज़रूर खाने को मिलती है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।